ना तेजस्वी चले, ना लालू प्रसाद यादव, ना ओसामा। इस बार उपचुनाव में किसी का जलवा नहीं चला है और ना ही किसी का जलवा देखने को मिला है। ना Tejashwi Yadav का जलवा, ना ही लालू प्रसाद यादव का जलवा और ना ही ओसामा साहब का जलवा, क्योंकि ओसामा को अंत समय में Tejashwi Yadav ने लाया था कि अंत भला तो सब भला, चलो ओसामा हमारे साथ जुड़ेंगे और जब जुड़ेंगे तो मुसलमान वोट को ये इकट्ठा करेंगे, लेकिन कुछ देखने को नहीं मिला। मुसलमान वोट भी जो है वो कट गया, यादव वोट भी कट गया। अंत समय में देखिए रामगढ़ में क्या हुआ, रामगढ़ के यादवों ने वोट नहीं दिया। हम ये बात लगातार कहते थे कि भैया रामगढ़ के यादव जो हैं वो वोट नहीं करने वाले हैं। दो सीट जो राजद का गढ़ माना जाता था वो गढ़ अब खत्म हो गया, लालटेन वहां से बुझ गया। रामगढ़ और बेलागंज इन दोनों जगहों पर राजद का गढ़ माना जा रहा था और ये दोनों जगह जो है राजद से छिन गया है। रामगढ़ से आप देखें तो जगदानंद सिंह का छोटा बेटा अजित सिंह चुनाव हार गए हैं और उसके बाद आप देखें तो सुरेंद्र प्रसाद यादव का जो बेटा है वो चुनाव हार गया है। ये एक बड़ी बात है कि गढ़ इस बार खत्म हो गया है। जहां एक तरफ Tejashwi Yadav कहते थे कि ये 25 जो है वो बताएगा nda को कि हम Tejashwi Yadav को कितना मानते हैं। Tejashwi Yadav की वो यात्रा, Tejashwi Yadav का लोकसभा में ये कहना कि हम बहुत मजबूत हैं, लोकसभा में हमारी स्थिति बहुत ही मजबूत है और हम इस पर दिखाएंगे कि क्या करना है, किस तरीके से करना है, लेकिन ज़्यादा फायदा नहीं हुआ है, नुकसान काफ़ी हुआ है। चार सीटें महागठबंधन जो है और वो हार गई। चार सीटों पर उपचुनाव हुआ जिसमें से तीन सीटें महागठबंधन की थी, एक nda की थी और अब चारों की चारों सीट nda की है, महागठबंधन का कुछ नहीं है। राजद वामदल चुनाव लड़ता है और बुरी तरीके से चुनाव हार जाता है। चुनाव प्रचार हो रहे थे, सब कुछ हुआ, रोड शो हुआ, लालू प्रसाद यादव गए, लेकिन फायदा कुछ नहीं, फायदा जीरो। चार जीरो से ये चुनाव जो है वो महागठबंधन हारी है और चार जीरो से ये चुनाव nda जीत चुकी है। NitishKumar के नेतृत्व में nda मजबूत है, ऐसा nda का कहना है कि देखिए जनता का भरोसा nda पर है, आज भी nda को लोग मानते हैं। लोकसभा में जो गलतियां हुई वो उपचुनाव में नहीं हुई। हालांकि ये भी देखने को मिला कि जीतन राम मांझी चिराग पासवान की वजह से थोड़े कम वोटों से जीते, ये मा-, मार्जिन और बड़ा हो सकता था अगर चिराग पासवान चाहते तो। हालांकि इस पर भी कहा जा रहा है कि समीक्षा होगी, लेकिन Tejashwi Yadav का जलवा नहीं चल पाया। क्या Tejashwi Yadav को लोग अब पसंद करना छोड़ चुके हैं? क्या Tejashwi Yadav को अब जनता नहीं चाहती कि उनकी वापसी हो?
ये बड़ा सवाल है कि उपचुनाव में इस तरीके से झटका लगना, जो सीट जिसके पास रहती है उपचुनाव उसी के पाले में जाता है, लेकिन यहाँ देखने को नहीं मिला। यहाँ देखने को मिला कि सारी की सारी सीटें बहुमत जो है वो NDA पक्ष में, यानी कि सरकार के पक्ष में जाते हुए नजर आ रही है। अब एक बड़ा सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या लोग Tejashwi Yadav को नकार रहे हैं? क्या लोग Tejashwi Yadav को नहीं चाहते कि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे? Tejashwi Yadav जितना माहौल बना ले, Tejashwi Yadav जो भी कर ले कि हम ऐसा करते हैं, हम वैसा करते हैं, लेकिन जनता का विश्वास अब तेजस्वी से उठने लगा है और ये उपचुनाव में साबित हुआ है। Tejashwi Yadav जाते हैं, लालू प्रसाद यादव जाते हैं, बीमार स्थिति में लालू प्रसाद यादव जाके बेलागंज में चुनाव प्रचार करते हैं, जो कि राजद का गढ़ कहा जाता है। तीस साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि राजद वहां से चुनाव हार गई। रामगढ़ में तो एक दो बार हुआ भी है, लेकिन रामगढ़ भी चुनाव राजद हारी है। ये भी एक बड़ा सवाल है कि क्या दोनों सीटों पर परिवारवाद की वजह से राजद चुनाव हारी है? रामगढ़ और बे रामगढ़ और बेलागंज दोनों जगहों पर अगर परिवारवाद नहीं होता तो राजद ये सीट निकाल लेती। क्या समीक्षा में ये बातें होंगी? क्या Tejashwi Yadav ये जानने का प्रयास करेंगे कि जिस परिवारवाद की वजह से हमारी पार्टी बदनाम है, आज उसी परिवारवाद की वजह से राजद तीनों की तीनों सीट हार गई। हालांकि जो तीसरा सीट था उस पर परिवारवाद नहीं था, उस पर NDA का परिवारवाद था। इमामगंज में जीतन राम मांझी का परिवारवाद था, लेकिन राजद रामगढ़ और बेलागंज दोनों को दोनों सीटें हार गए। परिवारवाद की अगर बात करें तो परिवारवाद आपको तरारी में भी देखने को मिला, लेकिन जनता ने एक्सेप्ट कर लिया तरारी में, इमामगंज में जनता ने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन राजद के परिवारवाद को जनता ने एक्सेप्ट नहीं किया है। भाजपा के परिवारवाद को जनता ने एक्सेप्ट किया है, हम के परिवारवाद को जनता ने एक्सेप्ट किया है, लेकिन राजद राजद ने परिवारवाद किया तो जनता ने कहा नहीं, आपका परिवारवाद बहुत बड़ा होता है, आपका मतलब कि बाप बाप बाप, बेटा बेटा बेटा, उसके बाद भाई भाई भाई, इस तरीके से आपका परिवारवाद होता है। तो ये परिवारवाद हम नहीं एक्सेप्ट कर पाते। और फिर जनता ने बताया कि आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है। आगे देखिए क्या हो रहा है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.